सारे दर्शकों ने राम राम जी। आज मैं 500 ग्राम में शक्कर गांठ लेके साफ करके आई हूँ। इको थाना आज हलवो बनानो बतासी हूँ। तो यह शक्कर गांठ है जो कि पानी गर्म के अंदर एक पतीलो के अंदर यहाँ रख के और मीडियम साइज को गैस चला के और इन ऊपरों बंद करके छोड़ देते। पाँच सात मिनट में उबल के एकदम तैयार हो जाएंगे। तो उबलने को क्या है कि एक बार थोड़ा सो चक्कू के यहाँ भी यहाँ देख के पतो लग जाएगा, या उबलने के बाद में फट जाएंगी थोड़ी सी ऊपरों, जब पतो चल जाए कि भाई उबल गई। तो अपनी यह शक्कर गांठ है और एक शक्कर गंदी भी बोले आने दूसरे शब्द है। तो आपनी एकदम बिल्कुल उबल के तैयार होगी। और पाँच मिनट के अंदर के अंदर ही छोड़ देनी है, गैस बंद करके और एक अंदर गर्म पानी में छोड़ देनी, तो बिल्कुल फट के तैयार होगी अपनी यह शक्कर गांठ तैयार है। अब आप एक प्लेट के अंदर निकाल के ऊपर को जो छिलको है वो हाथ की सहायता हूँ या चक्कू की सहायता हूँ, ये तरीका हूँ आप इन्हें हटा दिया। सारी शक्कर गांठ की जो छिलको ऊपर को कोई छिलको नहीं निकले तो कोई सी बात को नहीं, पर ये तरीका आप ने अलग कर दिए। अलग करने के बाद में या तो हाथों भी मैश कर सको और जे ग्रेटर हो भी हूँ भी आप ये तरीका ग्रेट कर सका। तो बहुत सरल तरीको है, एक हाथ भी कौन जले, सरल तरीका हो जाना। ये तरीका आप मैश कर लिए। मैश करने के बाद में एक छोटी कढ़ाई के अंदर में ज़्यादा घी भी कौन डालियो, आपकी इच्छा के अनुसार हुआ है, जहाँ कि जितो भी घी डालना चाहे, पर मैं थोड़ा ही घी डाल लियो है। ज़्यादा घी डालना की है वो हलवो बहुत हैवी हो जाए, फिर खा भी कौन सके। अब शक्कर गांठ को हलवो है जो कोई भी उपवास के अंदर आप खा सका।
तो ये घी ने और मैस शक्कर गांठ के जो है बिन आप ई तरीकों मिला लिया। यहाँ तो लगभग शक्कर गांठ जो उबलने के बाद में पकी जाए, पर थोड़ो सो इन अलग टेस्ट देने के लिए थोड़ो घी और थोड़ा ड्राई फ्रूट यहाँ डाल दिया तो एक अलग वैरायटी हो जाए। बाकी तो सब बेस्ट तो चूल्हे के अंदर खीरा में सेक के खाए ना भाई बढ़िया है, पर उपवास के अंदर यहाँ को बना सका। अभी घी डालना की है वो कढ़ाई के अंदर कौन लगेगा बिल्कुल ही। तो आपनो एकदम घी के अंदर पक्के तैयार हो गयो। एक छोटी कटोरी दूध मलाई है, दूध भी है थोड़ो और ऊपर की दूध की मलाई है, बस आई के अंदर डाल दिए। इन भी आप अच्छे तरीकों मिला मिला रहे हैं। मिलाने के बाद में स्लो गैस के अंदर इन धीरे धीरे पकाना हूँ, बिल्कुल भी कढ़ाई का टच को नहीं होएगो और बहुत ही अच्छे तरीके बन के। चीनी हुए तो चीनी डाल सको, पर मैं तो ये एक चम्मच है थोड़ी सी मिश्री डालूँ, कोई आ को नहीं है कि चीनी कौन डाल सका, ना चीनी भी डाल सको, कई बूरा खांड भी डाले हैं, मोटी चीनी भी डाल सको, और मैं मिश्री डाली है थोड़ी। कुछ थोड़ा बादाम कतरन करेड़ा वह भी मैं एक अंदर डाल रही हूँ, और थोड़ा किशमिश भी गो के रखेड़ी वह भी मैं एक अंदर डाल दी। कोई भी उपवास के अंदर जिया आप अन्न भी नहीं खावा भी उपवास में भी वो की है शक्कर गांठ, और अब तो सीजन है शक्कर गांठ को, सर्दी के महीना आप इन खास का तो उपवास में भी खास का या सर्दी जुकाम में भी खास का, ये तरीका वो बन के आपनो बिल्कुल है। जितनी देर ज़्यादा घुमाओगा भी तो एकदम पक्के और टेस्टी बन के तैयार हो गए है। थाने मारो वीडियो शौक लगे वो थे ज़रूर बताओगा, लाइक करोगा, शेयर करोगा और सब्सक्राइब ज़रूर करोगा। और वीडियो देखता देखता ऐसा का सारा काम चालू कर दो। और वो हलवो है जो बिल्कुल एकदम परोसने के ऊपर आ गया है। अब एक कटोरी के अंदर डाल के बहुत ही कम समय में और बहुत ही इजी सरल कोई भी बना सके इन ये तरीके बनाए खाओ।